हलो दोस्तों हमारी यूटूब चैनल टेउबर टेप में आपका स्वागत है आज के इस पीडियो में हम जानेंगे चटपर्टी मुंगफली कैसे बनाएं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम कच्छी मुंगफली ले लेंगे फिर हम मुंगफली को अच्छे तरीके स भून लेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं मुंगफली काफी अच्छे तरीके से भून चुकी है इसके बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे थोड़ी धे ठंडा होने के बाद हम इसे हाथों से मसल कर साफ कर लेंगे ताकि मुंगफली के छिलके निकल जाएं और मुंग दूकस किया हुआ नारियल और यह मिर्च है और नीबू है और यह धनिया कटी हुई है बारिक कटी हुई है हमने और यह नमक है अब एक बावल में हम मुंगफली के दानों को डालेंगे इसके बाद इसमें हम मिला देंगे अच्छे से इसके बाद बारिक कटी हुई जो धनिया है उसको हम अच्छे से मिला लेंगे अब हम कर्दुकस किया हुआ नारियल उसे अच्छे से मिला लेंगे फिर हम स्वादा अनुसार नमक मिला लेंगे इसके बाद हम उपर से नीवू नी चोड़ लेंगे इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि यह बहुत अच्छा दिख रहा है और टेस्क में भी काफी चटपटा तीखा और बहुत मज़ेदार है खाने में आपको बहुत अच्छा लगेगा आप अपने हिसाब से डेकोरेशन करके इससे सर्व कर सकते हैं लाइक और कमेंट करके बताईए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सस्क्राइब बटन पे क्लिक करके आप हमारी चैनल को सस्क्राइब कर लीजें झाल